नमस्कार साथियों, मैं कुणाल आप सभी का Sanskriti IAS यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं all India judicial services के बारे में, यानी कि अब अखिल भारतीय रूप से न्यायाधीशों की भर्ती के लिए एक विचार फिर एक बार प्रस्तुत किया गया है। किसने प्रस्तुत किया? तो देखिए, संविधान दिवस के दिन हमारी महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी जो हैं वह गई थी सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट में जाकर उन्होंने बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की एक प्रतिमा का वहाँ पर अनावरण किया। तो जब कभी भी वह कहीं जाते हैं तो कुछ बातें ज़रूर कहती हैं। तो अपने संबोधन में उन्होंने यह बात प्रस्तुत की कि वर्तमान भारत को आवश्यकता है एक all India judicial services की, जिससे कि अखिल भारतीय रूप से अब न्यायाधीशों की भर्ती की जाएगी। हालांकि ये जो भर्ती रहेगी यह जिला स्तर पर रहेगी, लेकिन इसके माध्यम से पहली बात तो प्रतिभावान जितने भी हमारे पास में नए नए युवा हैं वे सब इस क्षेत्र में आ सकते हैं और भारत के लिए एक सुदृढ़ न्यायिक व्यवस्था सुनिश्चित कर सकते हैं। वहीं इसका दूसरा उद्देश्य यह भी है कि हम चाहते हैं कि भारत के सभी वर्गों को प्रतिनिधित्व मिले। अभी लगातार जो हमारी जुडिशरी है उसको क्रिटिसाइज़ किया जाता है। क्रिटिसाइज़ करने का रीज़न यह है कि बहुत सारे लोग मानते हैं कि कुछ ही परिवारों तक हमारी न्यायिक व्यवस्था सीमित हो गई है, परिवारवाद, भाई भतीजावाद इत्यादि इत्यादि बढ़ रहा है और जजेस कहीं ना कहीं अपने पसंद के ही न्यायाधीशों को या अपने घर के रिश्तेदारों को ही लाते हैं, उन्हीं को ही पदोन्नति देते हैं, उन्हीं के लिए सिफारिश करते हैं, सरकार फिर उन्हीं को प्रमोट कर देती है और बाकी जो और लोग हैं अन्य समुदाय के हैं उन सबको वहाँ प्रतिनिधित्व नहीं मिल पा रहा। यह लंबे समय से आलोचना चल रही है, जिस वजह से कॉलेजियम प्रणाली या जुडिशियल एग्जामिनेशंस को लेकर के निरंतर बातें होती रहती है। तो समझते हैं क्या है पूरा मामला और क्या अब आने वाले समय में ऐसी एक व्यवस्था वास्तव में संभव हो सकेगी। लेकिन ये बात भी आपको ध्यान रखनी है कि जिस परीक्षा की तैयारी आप लोग कर रहे हैं, कौन सा सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं ना आप लोग, तो सिविल सर्विसेज में भी कुछ ऐसे सर्विसेज हैं जिनको ऑल इंडिया सर्विसेज कहा जाता है। अगर इस प्रकार से जुडिशियल सर्विसेज को बनाया जाता है तो ध्यान रखिएगा कि बिल्कुल सेम सिविल सर्विसेज की तर्ज पे ही बनाई जाएगी, पूरी व्यवस्था इसी के अनुरूप होगी और बस उसका नाम all India judicial services होगा। और हम लोग क्या है, ऑल इंडिया सर्विसेज या फिर ऑल इंडिया सिविल सर्विसेज वाले तो हैं हम लोग, ठीक है। इतना मामला क्लियर है। तो बहुत सारी खास और महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, आप समझेंगे गहराई से पूरी न्यायपालिका को आज की इस वीडियो में, ठीक है। पहले एक प्रश्न को देख लेते हैं, एक किस प्रकार का प्रश्न आप लोग से आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है। यदि आप लोग अच्छे से परिचित हैं, आप आंसर दे सकते हैं, तो देर किस बात की, जल्दी से अपने फ़ोन का प्रयोग कीजिए और टैप करते हुए मुझे इसका आंसर जो है वह कमेंट कर दीजिए। इतना तो आप लोग कर सकते हैं ना मेरे लिए। Thank you so much. चलिए समझते हैं पूरा मामला। तो देखिए, मांग लंबे समय से हो रही है। रीज़न क्या है? प्रतिभाशाली व्यक्तियों का चयन हो, साथ साथ में समाज के सभी समूहों का प्रतिनिधित्व सुनिश्चित हो सके। यह सब चीज़ें अभी मांग की जा रही है। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे मन मन में कि अभी भी तो जुडिशियल एग्जाम होता है, बट कौन कंडक्ट करता है? आप ये बात बताओ ना, कौन करता है कंडक्ट? पहली बात तो वह जो एग्जाम होता है उसको कहा जाता है पीसीएसजे एग्जाम, ठीक है, यानी कि पीसीएस जुडिशियल।
ठीक जिस प्रकार से स्टेट के अंदर पीसीएस का एग्जाम होता है ना सिविल सर्विसेज के लिए, ठीक उसी प्रकार का प्रांतीय स्तर पर ही यह जुडिशियल एग्जाम होता है, लेकिन इसके अंदर ऑल इंडिया जैसा कुछ नहीं है। तो अभी जो बात है ना वो मेनली ऑल इंडिया लेवल पे की गई है, ताकि किसी भी व्यक्ति को कहीं से कहीं तक भी ले जाया जा सके, कभी भी एक कैडर नियुक्त कर दिया जाए और कैडर के अनुरूप वह व्यक्ति अपनी सेवा निरंतर दे। तो वही सब बातें हैं अभी, ठीक है। तो वर्तमान में व्यवस्था अभी यह चल रही है कि पीसीएस जे का एग्जाम कराया जाता है अपॉइंट करने के लिए और उसके माध्यम से जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। तो अभी हमारी जो महामहिम राष्ट्रपति जी हैं उन्होंने इस बात पर फोकस किया है कि क्यों ना हम ऐसा एक काम करवाएँ जिसको हम लोग कहें all India judicial services, और उसके माध्यम से जिला न्यायाधीशों की ही नियुक्ति करवाई जाए। अब जो जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति होगी उसके लिए एक अच्छा खासा एग्जाम होगा बिना किसी भेदभाव के, जिससे कि जितने लोग योग्य होंगे, जितने लोग सक्षम होंगे, वह लोग ही सेवा में आएंगे और एक अच्छी न्यायिक व्यवस्था हम लोग भारत के लिए सुनिश्चित कर पाएंगे। अभी वर्तमान में जो भारतीय न्यायिक व्यवस्था है ना, बहुत सारी समस्याओं से जूझ रही है। हमारे पास बहुत सारे केसेस हैं, हमारे पास में जजेस की सीट वैकेंट पड़ी हुई है और लोगों को जल्दी न्याय नहीं मिल पा रहा है। देखा जाता है कि मामले 25-25 साल, 30-30 साल से लंबित पड़े हुए हैं, उनके लिए कोई भी फाइनल जजमेंट अभी आने में कोई क्लियरिटी नहीं है, ठीक है। तो चाहते हैं कि all India judicial services के माध्यम से आप डिस्ट्रिक्ट जजेस को अपॉइंट कराएं और उसके बाद फिर समय अनुरूप जब भी ज़रूरत हो तो उनकी ट्रांसफ़र और उनकी पदोन्नति को सुनिश्चित किया जाए। क्लियर है इतना आप सभी लोगों को? अगर हम वर्तमान व्यवस्था समझें तो देखिए, वर्तमान में जो न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है वह दो प्रकार से होती है। दो सिस्टम है अभी हमारे पास में। दो सिस्टम में क्या क्या है देखिए, एक तो आपको मैंने बताया अभी कि पीसीएस जे का एग्जाम होगा और पीसीएस जे का एग्जाम आपको एक डिस्ट्रिक्ट जज बना देगा, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आप जज अपॉइंट हो जाएंगे, उसके बाद आपके जो भी सेवा है उसका काल शुरू हो जाएगा। एक दूसरी व्यवस्था हमारे पास में यह भी है कि देखिए, अगर एग्जाम नहीं है तो भी आप बन सकते हैं बिना एग्जाम पास करे भी। उसके लिए क्या स्थिति है, आपको सात वर्षों तक एडवोकेट के रूप में काम करना पड़ेगा। यदि आप सात वर्ष कंप्लीट कर लेते हैं एडवोकेट के रूप में, आपका जो पूरा का पूरा कार्यकाल है वो अच्छा रहता है, तो ऐसी स्थिति में आपके हाई कोर्ट के जो जजेस हैं उनके पास आपका नाम जाएगा, वह विचार करेंगे कि आपके जो सात साल है वह स्वर्णिम रहे या नहीं रहे। यदि कार्यकाल अच्छा होगा तो फिर पैटर्न जो होगा वह इस प्रकार से फॉलो होगा कि हाई कोर्ट के जितने जजेस होंगे वो आपके नाम की रिकमेंडेशन भेजेंगे अपने जो भी स्टेट के अंदर गवर्नर हैं, यानी कि राज्यपाल साहब के पास में जाएगा पूरा सुझाव, फिर राज्यपाल साहब आपकी नियुक्ति कर देंगे यदि सब चीज़ें उनको ठीक लगती है तो। हालांकि सुझाव जाता है तो नियुक्ति हो ही जाती है। तो दूसरी प्रक्रिया यह है। तो वर्तमान में इस प्रकार से सारा काम होता है। और प्रक्रिया का जो उल्लेख है वह कहाँ पर है, संविधान के अनुच्छेद 233 और 234 में मेनली बताया गया है किस प्रकार से आप जजेस को अपॉइंट करेंगे। जब आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आ जाते हैं तो उसका फिर कॉलेजियम सिस्टम चलता है इनका अपना, जिसमें एक फिर हाई कोर्ट के ही जजेस होते हैं, हाई कोर्ट के जो चीफ जज होते हैं वो, तो वो लोग फिर नाम पे विचार करते हैं, आपस में सलाह करते हैं, ट्रांसफ़र होना है नहीं होना है वगैरह वगैरह। सुप्रीम कोर्ट भी इन्वॉल्व रहता है इसके अंदर, भारत के मुख्य न्यायाधीश भी शामिल रहते हैं।
और फिर ये सब लोग विचार विमर्श करके नाम आगे भेजते हैं और उसके बाद अंतिम निर्णय लिया जाता है। हालांकि जब ट्रांसफ़र का मामला होता है तो ऐसी स्थिति में दोनों ही हाई कोर्ट्स के जो चीफ जज होते हैं उनकी सलाह ली जाती है, उनसे राय ली जाती है और उसके बाद एक अंतिम निर्णय पर पहुंचा जाता है। क्लियर बात है। और ट्रांसफ़र जब कभी भी हाई कोर्ट के किसी जज का होता है तो इस पूरी प्रक्रिया के अंदर सुप्रीम कोर्ट के चार वरिष्ठ जज प्लस में सीजेआई और जैसा आपको बताया मैंने कि दोनों हाई कोर्ट के जजेस शामिल होते हैं, टोटल सात लोग मिलकर डिसाइड करते हैं कि ट्रांसफ़र होना है या नहीं होना है। ठीक है इतना। तो अभी जो उल्लेख है नियुक्ति के लिए जिला न्यायाधीशों की वो कहाँ पर है? संविधान के अनुच्छेद 233 और 34 में, याद रख लीजिएगा, हो सकता है कि एग्जाम में यहीं से प्रश्न पूछ लिया जाए। ठीक है। इसके अलावा हम लोग स्थिति जैसा कि देखते हैं, मैंने आपको बताया पीसीएस जे का एग्जाम होता है, उसके अकॉर्डिंग सारा का सारा काम चलता है। तो ये दो हमारे पास में व्यवस्था भी वर्तमान में बनी हुई है, बट कहीं ना कहीं यह जो पूरा अभी पैटर्न हमारे देश में है यह सफिशिएंट नहीं है। यदि सफिशिएंट होता तो क्या हमारे पास सीट्स इतनी ज़्यादा वेकेंट होती? ऑब्वियसली नहीं। क्या इतने ज़्यादा मामले लंबित होते? नहीं। इसके अलावा आपका क्या सुझाव हो सकता है? अभी all India judicial services की बात तो कह दी है, है ना, हमारे राष्ट्रपति महोदया ने, लेकिन आप लोग और क्या सुझाव दे सकते हैं? आपको क्या लगता है किस दिशा में काम किया जा सकता है? ऐसा क्या किया जाए कि अच्छे जज आएँ पूरे सिस्टम के अंदर, पूरी प्रणाली में, और मामलों को तेजी से निपटाया जाए? क्योंकि जनरली देखो आप ना किसी ना किसी को ज़रूर जानते होंगे जिसका केस लंबे समय से चल रहा है, बट किसी फाइनल जजमेंट पर नहीं पहुंच पा रहा है, कंक्लूड नहीं हो रहा है, ये सब चीज़ें हैं हमारे देश में अभी भी। ठीक है, इतना मामला समझ गए। तो वर्तमान व्यवस्था यह है और वर्तमान व्यवस्था यह है, इस प्रकार से अपॉइंटमेंट होती है और बाद में फिर धीरे धीरे उनके कार्यकाल के अनुसार, मेनली देखते हैं कि वरिष्ठता के अनुसार भी चीज़ों का निर्णय लिया जाता है। और ऐसा ही माना जाता है कि जो भारत की न्यायिक व्यवस्था है जनरली वर्क करती है वरिष्ठता के सिद्धांत पे। अगर आप जैसे जैसे वरिष्ठ होते जाएंगे, जितना अधिक समय आप बिता देंगे कोर्ट के अंदर, उसके अकॉर्डिंग माना जाएगा कि आप अधिक अनुभवी हैं और इसीलिए फिर आपको प्रमोट भी करते रहेंगे। क्लियर है बात सारी की सारी? चलिए आगे का समझते हैं कि क्या भारत के इतिहास में कभी पहले इसके लिए विचार प्रस्तुत किया गया था, सुझाव दिया गया था? तो देखिए एक अच्छी खासी चेन है हमारे पास में कि इतिहास में जब जब बात हुई कि all India judicial services बनाइए, कुछ कुछ काम हुआ लेकिन अंतिम निर्णय पे नहीं पहुंच सके। कब से काम शुरू होता है? तो देखिए पहला सुझाव उन्नीस सौ अट्ठावन में आया था। 1958 में जो सुझाव था यह भारतीय विधि आयोग के द्वारा दिया गया था और भारतीय विधि आयोग की चौदहवीं रिपोर्ट में बताया गया था कि देखिए आपके पास all India judicial services होनी चाहिए, एक अच्छी न्यायिक व्यवस्था आप सुनिश्चित कर पाएंगे। इतना ही नहीं, भारत के अंदर सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व भी सुनिश्चित इसमें हो जाएगा। बट फिर बातचीत हुई, विचार हुआ, कोई अंतिम निर्णय खास यहाँ पे नहीं लिया जा सका। ठीक है, इसके अलावा हम देखते हैं कि मुख्य न्यायाधीशों का सम्मेलन हुआ। कब हुआ? 1961, 1963 और 1965।
ये तीनों वे सम्मेलन थे मुख्य न्यायाधीशों के, जहां पर मुख्य न्यायाधीशों ने खुद यह बात मानी कि हाँ, भारत में रिक्वायरमेंट है ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज की, होना चाहिए, सरकार से हम बात करेंगे और जल्द ही ऐसा कुछ होगा। लेकिन 1961, तिरसठ, पैंसठ के बाद आज हम लोग 2023 के अंतिम महीनों में हैं, है ना। नवंबर खत्म होने वाला है और अब दिसंबर शुरू हो जाएगा, जो इस वर्ष का अंतिम महीना होगा। यहाँ तक के सफर में हम नहीं देखते कि भारत में ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज का गठन कर दिया हो। ठीक है, इसके अलावा वर्ष 1978 और 1986 में भी हम देखते हैं कि न्यायिक व्यवस्था में बहुत अधिक देरी हो रही थी, यानी कि मामले विलंबित हो रहे थे। साथ साथ में एक लंबा समय लोगों को अपने मामलों को निपटाने के लिए देना पड़ रहा था, तो डिले हो रहा बहुत ज़्यादा। तो डिले को देखते हुए फिर एक बार विधि आयोग ने 1978 और 86 में रिकमेंड किया कि देखिए चिंता का विषय है, अभी जिस प्रकार से हमारे यहाँ मामले डिले हो रहे हैं ना, 10 साल बाद 20 साल बाद इसकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो क्या ज़रूरत है कि हमारे पास में एक अच्छी न्यायिक व्यवस्था हो, ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज हो, ताकि वार्षिक आधार पर हम लोग न्यायाधीशों को नियुक्त करें, जिससे कि इस पूरी प्रक्रिया में तेजी आ सके। लेकिन यहाँ भी कोई खास नहीं हुआ। लेकिन इस पूरी प्रक्रिया के दौरान एक खास निर्णय ले लिया गया था। कब लिया गया था? 1976 में, जब बयालीसवां संविधान संशोधन पेश किया गया था। सभी को पता है ना क्या है ये बयालीसवां संविधान संशोधन को क्या कहते हैं? मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। तो देखिए यह जो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है इसमें बात की गई कि हाँ देश में ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज होगी, और जो हमारे संविधान का अनुच्छेद 312 है जो मुख्य रूप से बात करता है ऑल इंडिया सर्विसेज की, तो इसके अंदर एक अमेंडमेंट किया गया और अनुच्छेद 312 में अमेंडमेंट करते हुए ऐड कर दिया गया अखिल भारतीय न्यायिक सेवा को, यानी कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज जो है वह संविधान के अनुसार ऑल इंडिया सर्विसेज की कैटेगरी में आती है, संविधान में उसको शामिल कर लिया गया है। तो गड़बड़ कहाँ हुई? हमारी जो सरकार है वह विफल रही, इसके ऊपर निर्णय नहीं ले पाई। एक पूरी एक जो एकमत व्यवस्था होनी चाहिए, एकीकृत व्यवस्था होनी चाहिए, वो व्यवस्था सुनिश्चित नहीं कर पाए सब लोग, और इन्हीं सभी कारणों से धीरे धीरे चीज़ें डिले होती चली गई और हम लोग 1976 से आज 2023 में आ गए। क्लियर है बात? और इतना ही नहीं, इसके अलावा हम देखते हैं कि वर्ष 2006 में संसदीय समिति के द्वारा एक विधेयक का मसौदा भी तैयार किया गया था जो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज से संबंधित था, लेकिन कुछ अंतिम निर्णय यहाँ भी नहीं हुआ। 2020 के आसपास हम देखते हैं कि केंद्र सरकार का जुडिशियल सर्विसेज के लिए बहुत अधिक विवाद चला। कॉलेजियम सिस्टम को लेकर के इन्होंने एक संशोधन पेश किया था। इसके साथ साथ इन्होंने बात की थी कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज होनी चाहिए, बट फिर वही कहूँगा कि अंतिम निर्णय नहीं हो पाया। और 2020 के बाद अब हम खुद देखते हैं कि भारत की महामहिम राष्ट्रपति ने खुद ही ये मुद्दा उठाया है। कहाँ से? सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर इन्होंने कहा है ये बात कि देखिए देश को ज़रूरत है ऑल इंडिया सर्विसेज होनी चाहिए। समझ रहे हैं आप लोग? तो इस प्रकार लगातार चीज़ें हुई। 1976 में आपने अमेंडमेंट भी कर दिया ऑल इंडिया सर्विसेज के रूप में, जुडिशियल सर्विसेज को रिकॉग्नाइज भी कर दिया, बट कुछ भी खास नहीं हुआ, आगे अंतिम निर्णय नहीं लिया जा सका। लेकिन इस तरफ काम होने की वास्तव में ज़रूरत है। आप लोग क्या मानते हैं? जैसे कि हम लोग सुनते हैं कि आलोचना होती है कि जो हमारी जुडिशरी है कुछ ही हाथों में है, कुछ ही वर्गों का प्रतिनिधित्व है यहाँ पर, कुछ ही लोग इसके अंदर अपना डोमिनेंस बनाए हुए हैं, नए वर्गों को, पिछड़े वर्गों को नहीं आने दे रहे हैं। ऐसा मानते हैं आप लोग, या लगता है कि हाँ सब कुछ ठीक चल रहा है? विचार दीजिए, मैं पढ़ता हूँ रेगुलर, सबके विचार पढ़ रहा हूँ, हर एक वीडियो पे पढ़ रहा हूँ। ठीक है, इतना क्लियर है आप लोग को। अब इसी सब चीज़ों को समझते हुए आप लोग को यह देखना है कि भारत में आवश्यकता क्यों है, क्योंकि लगातार रिकमेंडेशन तो आया है, है ना। पहला रिकमेंडेशन 1958 और उसके बाद लगातार अभी 2023 तक हम देख रहे हैं कि रिकमेंडेशन समय समय पे दिए गए, कहा गया कि होना चाहिए। पर क्यों कह रहे हैं, कुछ तो दिख रहा होगा ना इनको, उसी के आधार पर कह रहे हैं। जैसे कि क्या क्या दिख रहा है, पहली बात तो न्यायाधीशों की कम संख्या है। 116वीं रिपोर्ट जो थी विधि आयोग की, उसमें बताया गया कि हमारे देश में प्रति 10 लाख जनसंख्या के ऊपर 50 न्यायाधीश होने चाहिए, लेकिन अभी वर्तमान में रेशो कितना है, मात्र 10.50 न्यायाधीश, यानी कि सिर्फ 10.5 न्यायाधीश हैं हमारे पास में। कितने लोगों पे? प्रति 10 लाख लोगों पे। ठीक है, जबकि ज़रूरत 50 न्यायाधीशों की है, यानी कि आप लगभग 20% क्षमता के साथ पूरी जुडिशरी चला रहे हैं। सिस्टम यही कहता है हमारा, ये रिपोर्ट यही कह रही है। और इस क्षमता के कारण क्या हो रहा है कि आपके पास जब लोग कम हैं, जजेस कम हैं, तो जजमेंट्स कम आ रहे हैं, जिस वजह से मामले लंबित होते जा रहे हैं। वर्ष 2023 के हिसाब से हमें पता लगता है कि भारत में 5 करोड़ से अधिक केस लंबित हैं और सबसे अधिक जो केस लंबित हैं वो जिला अदालतों में है। तो इससे एक बात पता लगती है कि हमारी जिला अदालतों में ही जजेस की संख्या कम है। ये लोग यहीं पे जब कम अपॉइंट होंगे तो promotion, high court, supreme court तक चीज़ें तो गड़बड़ाएंगी ही, ये भी क्लियर है। ठीक है, तो 5 करोड़ में से ऐसा बताया जाता है कि 4.3 करोड़ केस जो हैं, लगभग 85% सिर्फ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के अंदर हैं। और इन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी ऐसा है कि 1 लाख से ज़्यादा केस 30 साल से अधिक पुराने हैं। अब सोचिए 30 वर्ष में आप जजमेंट नहीं दे पाए, है ना। 30 वर्ष में अगर एक बच्चा होगा तो लगभग आज के समय के अनुसार अपनी आधी उम्र पार कर लेगा। और बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनके मामले भी होंगे ना, वो बस ऊपर बैठ करके इंतजार कर रहे होंगे कि नीचे तो न्याय नहीं मिला, क्या पता ऊपर बैठे बैठे न्याय मिल जाए, ये भी संभव है। ठीक है, तो यह स्थिति बनी हुई है देश में। इसके अलावा एक खास बात हम देखते हैं कि सेवा के अवसरों का विकास नहीं हो पा रहा है, क्योंकि जजेस कम रहते हैं तो कहीं ना कहीं जो होती है प्रमोशन की व्यवस्था वो डिले होती है, क्योंकि नीचे भी चीज़ों को संभालना ज़रूरी है। तो जो हमारे पास डाटा है वो यह कहता है कि भाई 25% से भी कम जज ऐसे हैं जो एक जुडिशियल ऑफिसर के रूप में उच्च न्यायालय तक जा पाएंगे। ठीक है, सिर्फ 25% से भी कम, यानी कि पूरे सिस्टम को हम समझते हैं तो अगर हमारे पास 100 जजेस हैं तो उनमें से सिर्फ 25 जज या उससे भी कम ऐसे हैं जो हाई कोर्ट तक जा पाएंगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से। उसके अलावा बाकी लोगों के पास तो अवसर नहीं है, यानी कि या तो उनकी एज हो गई है या जिस प्रकार से वो अपॉइंट हुए थे, एक पहले उन्होंने एडवोकेसी की, आप वकालत किए लगातार अलग अलग कोर्ट में, फिर सेवन इयर्स का आपने एक्सपीरियंस लिया। सेवन इयर्स में ज़रूरी थोड़ी है कि आपने बस सात साल में की वकालत और तुरंत आपकी बातचीत इतनी अच्छी है कि भाई हाई कोर्ट से रिकमेंडेशन आया, राज्यपाल ने अपॉइंट कर दिया। नहीं, इसमें बहुत लोग ऐसे होंगे जिन्होंने सात साल की तो, लेकिन उनकी प्रक्रिया पूरी होने में दस साल लग गए, पंद्रह साल लग गए, या वह बीस वर्षों के बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तक पहुंचे। बिल्कुल संभव है, हर एक चीज़ संभव है यदि आप भारत में हैं तो। समझ गए, ये बात सब जानते हैं कि भारत में सब कुछ हो सकता है ना। तो यह भी स्थिति हमारे पास में। तो जितने भी नए जज अपॉइंट हो रहे हैं उनके पास अवसर बहुत कम है हाई कोर्ट जाने के। यदि आपके पास हाई कोर्ट जाने के अवसर ही कम है तो समझिए कि सुप्रीम कोर्ट तक जाने के अवसर कितने कम लोगों के पास ही होंगे, है ना, बहुत रेयर चांसेस हैं। तो यह कहीं ना कहीं डिमांड करता है all India judicial services की भी। ठीक है, क्लियर है मामला। तो एक अच्छा खासा आपको यहाँ पे कंटेंट मिला, किसके लिए, मेंस जीएस टू में लिख सकते हैं आप लोग। यदि आपका ऑप्शनल है पीएसआईआर तो ऑप्शनल के रूप में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यह सब चीज़ें आप लोग के लिए खास है। इतना मामला क्लियर है तो अब यह प्रश्न भी क्लियर होगा जो आपको शुरू में दिखाया गया था। ईजी है, कोई समस्या वाली बात नहीं है। तो जल्दी से सिर्फ अपना आंसर आप लोगों को कमेंट कर देना है, इतना ही काम करना है। ठीक है, चलिए आज की वीडियो में इतना ही। जितनी महत्वपूर्ण बातें थी आज की वीडियो से संबंधित सब कर ली गई हैं। उम्मीद करता हूँ सेशन आपको पसंद आया होगा, तो बाकी साथियों तक भी शेयर ज़रूर कीजिए। यदि बातें अच्छी लगी हैं और ये मामला अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक किए बिना भी नहीं जाना है और आंसर देख के जाना है। तो देखिए आज का जो प्रश्न है उसका आंसर आप लोग की स्क्रीन पर है। ठीक है, तो सही रहा या गलत, उम्मीद करता हूँ सही रहा होगा। चलिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं कुछ नई बातों के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। Thank you so much.